जनता को कोटी-कोटी सादुवाद और धन्यवाद देना चाहूंगा, उरों ने जो आशिरवाद और स्ले दिया है, यह हम लोग जीवन भर नहीं भूलेंगे, और पहले भी सेवा करते आए हो और आगे अपना सर्वस जबलपूर सहर के लिए लगाएंगे, इस जीत का बहुत बहुत लोगों ने दलगत राजीत से उबर उटके शेर विकास के लिए गोट डाला, आज सहयोग है बहुत बड़ा, कि इसके पहले जो महापड जबलपूर शेहर में बने थे, वो माननी विश्वनाद दुबेजी बने थे, और आज उनका जन्देवस है, और आज के जनिय हम लोग खरे उतरेंगे, और जो हम लोगों ने वादे किये हैं, शब्त शाव है, सारे वादे हम लोग लिभाएंगे, यह परिवर्तन है, लोगों को विकास चाहिए, विकास के अलावा किसी को कुछ नहीं चाहिए, बुनियादी समस्याओं से लोग ढूद रहे हैं, बुन पर शेहर को आगे लेकर आना है, हम सब की मिलकर यही परात मिखता है, तो कि आप इसी तक यह होगी, आपके प्रसर हो रहा है, अभी गिंती बाकी है, गिंती पूरे होने में लगवद मुझे असा लगता है, दो गटा और लगेगा, उसके बाद मैं आप सब के पास फिर से चाहूंगा, और शेहर की जनता को अभी के स्थिधी के लिए भी मैं कोटी-कोटी धन्यवाद देता हूँ, जो भरपूर इसने और आशिरवाद जबलपूर नहीं भूलेंगे, और पहले भी सेवा करते हैं, और आगे अपना सर्वस जबलपूर शेहर के लिए लगाएंगे इस जीत का बहुत बड़ा कारण हमारे कॉंगरेस पार्टी के सीर्ष के नेता से लेकर अंतिन छोर के जो हमारे कार करता हूं, उनने एक जुट्टा के साथ कॉंगरेस पार्टी के लिए चुनाव लड़ा, बहुत लोगों ने दलगत राजीच से उबर उठके शेहर विकास के लिए होट डाला, आज सायोग है बहुत बड़ा, कि इसके पहले जो महापुर जबलपुर शेहर में बने थे, वो माननी विशनाद दुबेजी बने थे, और आज उनका जमदेवस है, और आज के जनिये सभाद के हम लोगों को पराप्त हो रहा है, अभी गिंती जारी है, इनकी पूर होने के बाद मैं आप सबसे सिर्फ आपके पास आऊंगा, जबलपुर शेहर की जन्ता ने जो आशिरवाद हम लोगों को दिया है, उनकी कसोटी पे सदैफ हम लोग खरे उतरेंगे, और जो हम लोगों ने वाजे किये हैं, शब्दशा वैस सारे वाजे हम लोग लिभाएंगे, यह परिवर्तन के ही लहर है, यह परिवर्तन है, लोगों को विकास चाहिए, विकास के अलावा किसी को कुछ नहीं चाहिए,